हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है। हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है।
नमस्कार श्रोताओं, अनुगूंज कार्यक्रम में मैं मंगतराम।
और मैं सुषमा शर्मा आपका स्वागत करते हैं। आज की कड़ी का आरंभ करते हैं हिंदी फिल्मों के उस कलाकार से जिन्होंने न केवल अभिनेता के रूप में बल्कि दिग्दर्शक और निर्माता के रूप में भी अपार सफलता प्राप्त की और जिनकी फिल्मों ने विदेशों में भी ख्याति अर्जित की।
ये हैं हिंदी सिनेमा के इतिहास में सबसे प्रभावी फिल्म निर्माता और अभिनेता ग्रेट शोमैन Raj Kapoor.
तीन बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और ग्यारह बार फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित अपनी फिल्म आवारा और बूट पॉलिश के लिए दो बार कान फिल्म फेस्टिवल के लिए नामित Raj Kapoor आज भी फिल्म निर्देशकों और अभिनेताओं के आदर्श हैं।
उनकी फिल्म आवारा में उनके अभिनय को टाइम मैगजीन ने अब तक की दस श्रेष्ठ अभिनय प्रस्तुतियों में गिना है।
14 दिसंबर 1924 को पेशावर में जन्मे रणबीर Raj Kapoor अपने पिता पृथ्वी Raj Kapoor और माता राम सरनी देवी की पहली संतान थे। उनके पिता पृथ्वीराज कपूर को अपने करियर की शुरुआत में कई बार स्थान परिवर्तन करना पड़ा, जिसके कारण Raj Kapoor ने देहरादून, कलकत्ता और बंबई के स्कूल में अपनी पढ़ाई की।
आकाशवाणी को दिए गए साक्षात्कार में अपने बचपन का स्मरण करते हुए उन्होंने कहा था,
तो जितनी स्कूलिंग करनी थी मैंने करके, फिर एक दिन पृथ्वीराज जी से कहा कि बाबा जी मेरा कुछ ये पढ़ने लिखने में जो आजकल की ज्योमेट्रियाँ और ये लैटिन्स और इनमें कुछ मन नहीं लगता, ना ही रुचि है कोई, ना ही लगाव है। बनस्बत के ये सब पढ़ पढ़ा के फिर ग्रेजुएट हो जाएं आपकी तरह, उसमें सात आठ साल लग जाएंगे, और करना तो मुझे वही है जो आप कर रहे हैं, क्योंकि चारों तरफ वातावरण ही ऐसा था। पृथ्वीराज जी के यहाँ कवि आते थे, गायक लोग आते थे, लिखने वाले लेखक आते थे, महान कलाकार आते थे, उनकी संगत में बैठना मिलता था मुझे, तो उसका प्रभाव काफ़ी कुछ बचपन में पड़ता है। ये सारे असरात लेते हुए मैंने उनसे इतना ही कहा कि मुझे यदि जब करना वही है जो आप कर रहे हैं, आप महान कलाकार हैं। तब तक पृथ्वीराज जी ने थिएटर नहीं शुरू किया था।
श्रोताओं, क्या आप जानते हैं कि Raj Kapoor का संबंध आकाशवाणी से भी रहा है?
मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना था। बचपन में भी जब खेलता था तो नाटक ही खेलता था। आसपास के बच्चों को इकट्ठा करके घर के नौकर चाकर इन सबको ऑडियंस बनाता था, टिकट प्रिंट करता था, छोटे-छोटे नाटक लिखता था, घर की चादरें, टेबल क्लॉथ इनके पर्दे बनाकर छोटे-छोटे नाटक खेलता था। ये सब जब हम कलकत्ते में थे। बंबई पहुंचने पर स्कूल के नाटकों में काम करने के साथ-साथ ऑल इंडिया रेडियो पर जो बच्चों का प्रोग्राम होता था उसमें हर एतवार को बड़े शौक से मैं हिस्सा लेता था। कभी गाता, कभी लघु नाटिका में हिस्सा लेता। यहाँ तक कि एक बार यहाँ एक गाने के लिए मुझे एक गोल्ड मेडल इनाम भी दिया गया।
उस दौर में फिल्म इंस्टीट्यूट नहीं हुआ करते थे, ऐसे में Raj Kapoor की ट्रेनिंग कैसे हुई, आइए जानते हैं।
उस ज़माने में हमारे यहाँ इंस्टीट्यूट्स नहीं होते थे, ना कोई ऐसी संस्थाएं थी जहाँ की ड्रामेटिक आर्ट्स आपको अभिनय सिखाया जाए, जैसे नृत्य संगीत के अध्यात्म बहुत सी स्कूलें थीं। तो क्या किया जाता? तो सबसे जो स्पष्ट सामने बात नज़र आती थी उनको यही था कि भाई ट्रायल एंड एरर के ज़रिए फिल्म स्टूडियोज़ ही एक हैं जहाँ तुम सीख लो, देख लो, करो, अच्छा ना करो तो सीखो, बुरा करो तो सीखो, अच्छा करो तो सीखो। तो उन्होंने मुझे फिल्म रंजीत कंपनी में तब वो काम करते थे और केदार शर्मा जी का कोई चौथा पांचवा या छठा असिस्टेंट मुझे लगा दिया। मैंने कहा जी अगर मैं दस साल इसमें ही गुजार लूँ तो शायद दस साल के बाद मैं कुछ कर पाऊँगा, कुछ कर पाऊँगा। ये बात उनके मन भाई। तो पहले तो उन्होंने मुझे सारे हिंदुस्तान भेजा कि जाओ देखो भारत क्या है, भारत दर्शन करो, ये पूरा देख के अपने लोगों को देखो। थर्ड क्लास में मुझे एक टिकट ले दिया गया जो कि उस ज़माने में था कि आप उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम पूरा जैसे कर लें।
वो सर्कुलर टूर जैसा। जी।
तो मैंने वो अकेले में किया और आते ही फिल्मों में, फिल्म स्टूडियोज़ में दाखिल हो गया।
अपने पिता पृथ्वीराज कपूर को अपना प्रेरणा स्रोत बताते हुए उन्होंने कहा था,
पृथ्वी थिएटर्स या पृथ्वीराज जी का मुझ पर क्या संस्कार है, शायद सारा व्यक्तित्व जो उनका है वही अगर मैं उसका अक्स ही मुझमें कुछ थोड़ा बहुत आ जाए तो बहुत कुछ है। मेरी सारी जो भी ट्रेनिंग समझ लीजिए या जो भी मैंने शिक्षा पाई, जो देखा जो सुना, वो पृथ्वीराज जी से ही सब कुछ पाया मैंने। और पृथ्वी थिएटर्स में क्योंकि वो शुरुआत मेरे लिए एक्टिंग की भूमिका की, वो एक स्तर मिला मुझे तो यूँ समझ लीजिए कि एक पर्दा सा सामने से हट गया, जो कि हमेशा देखने वाले, सुनने वाले और कलाकार दिखाने वाले और सुनाने वाले में होता है। और जब ये नज़दीकी आ गई, ये अपनापन पैदा हो गया, तो फिर इसका तो कोई अंत ही नहीं है। अब इसमें कितना कलाकार अपने अभिनय से, अपनी कला से, अपने चाहने वाले, अपने देखने वालों उन तक पहुंच सकता है और फिर उनके दिलों में अपना घर कर सकता है, ये उस पे ही मुनहसर है, उस पे ही है। और मैं कहूँगा कि मैंने अगर ये सब कुछ पाया है तो ये पृथ्वीराज जी से ही पाया है।
Raj Kapoor ने फिल्मों में निर्देशकों के असिस्टेंट के रूप में कार्य किया। फिल्मों में काम करने का ये मौका उन्हें कैसे मिला, आइए जानते हैं।
दरअसल पूरा मेरा अभ्यास, पूरी शिक्षा जो भी थी वो फिल्म के माध्यम में थी। डायरेक्शन, एडिटिंग, फोटोग्राफी, लेबोरेटरी, मतलब ये कि हर चीज़ जो कि फिल्म का माध्यम था, तो मैं उसमें ही तीन चार साल लगातार काम करता रहा। फिर बॉम्बे टॉकीज़ में चला गया, वहाँ पर काफ़ी मैंने शिक्षा पाई फिल्म और फिल्म उद्योग के बारे में। तब मैं असिस्ट कर रहा था सुशील मजुमदार साहब को, और बॉम्बे टॉकीज़ का कुछ सेपरेशन सा हो गया था। फिल्मिस्तान तब बना और आ, मैं सुशील मजुमदार साहब का असिस्टेंट था, तो उन्होंने मुझे बहुत ही कुछ शायद काबिल पाया कि जब वो वहाँ एक फिल्म डायरेक्ट करने के लिए गए तो उन्होंने पहले एक कंडीशन रखी कि मुझे Raj Kapoor चाहिए असिस्टेंट, <laughs> बतौर असिस्टेंट। मैंने अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली समझा और फ़ख्र भी किया कि हाँ, मैं इस योग बन गया हूँ कि कोई डायरेक्टर मुझे चाहता है कि भाई अगर मुझे असिस्टेंट चाहिए तो Raj Kapoor चाहिए।
जब उनके पिता पृथ्वीराज कपूर ने पृथ्वी थिएटर आरंभ किया, तब उन्होंने उनके साथ थिएटर में काम किया। यहाँ पर उनकी प्रतिभा एक अभिनेता के रूप में पहचानी गई।
44 के करीब मेरा ख्याल है उन्होंने अपना थिएटर जब तब थिएटर में मैंने उनके साथ यूँ समझिए सिवा एक कलाकार की हैसियत से, मतलब कोई एक्टिंग का रोल तो था ही नहीं।
अलग किया।
जब उन्होंने शकुंतला पहला अपना प्ले किया, लेकिन उसकी आर्ट डायरेक्शन, लाइटिंग वगैरह इत्यादि जितना भी जो भी बिहाइंड द स्टेज वो सब मैंने ही किया था जी।
टेक्निकल हाँ। जी।
और ये दीवार में जब पृथ्वीराज जी ने अपना दूसरा नाटक खेला तो उसमें मुझे एक छोटा सा किरदार दिया उन्होंने, और वो एक नौकर का चरित्र था, रामू। और तब मैं लोगों के सामने बतौर एक Actor के आया और जब वही लोगों ने देखा, मसलन अभी तक याद है चंदूलाल शाह सेठ साहब ने कहते थे, मैं उन्हीं के रंजीत स्टूडियो में करीब दो एक साल से ज़्यादा काम मैंने किया विदाउट एनी सैलरी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की
जी हाँ।
ऑनरेरियम हाँ जी।
तो कहने लगे, अरे पृथ्वी, तुमने इस लड़के को कहाँ छुपा रखा था, <laughs> ये है, ये, ये कहाँ से? कहने लगे, सेठ जी आप ही के स्टूडियो में इसने ढाई साल से ज़्यादा काम किया है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कहने नहीं नहीं, इसे तो हमें दे दो तुम बस। तब फिर दूसरा नाटक उनका पठान जब हुआ तो मैं काम भी कर रहा था पठान में, और फिल्मों में केदार शर्मा जी ने अपनी सबसे पहली फिल्म जो तब बनाई मेरे लिए, और मधुबाला उसमें तो बारह बरस की एक बच्ची थी, तो नील कमल सबसे पहली तस्वीर थी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
प्रसिद्ध फिल्म निर्माता निर्देशक केदार शर्मा के बारे में उन्होंने कहा था,
शर्मा जी का क्या है कि शर्मा जी एक बहुत ही महान लेखक, गीतकार, पोस्टर पेंटर, एक चित्रकार, बुत तराशने वाले, पहचानने वाले कि ये कलाकार है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
उन्होंने बहुत से ऐसे नए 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 कलाकार उनको उभारा है, उनको मौका दिया है अपनी अपनी तस्वीरों में, और उनमें से जो ख़ास बातें, खूबियाँ थीं उनको तराशा है। लेकिन जो नहीं भी, मसलन दिलीप कुमार साहब की, उन्होंने तो तस्वीरें बनाई जिसमें आ, मेरा ख्याल से एक नरगिस के साथ तस्वीर थी, बहुत ही अहम तस्वीर थी, शर्मा जी ने डायरेक्ट की थी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और इसलिए शर्मा जी की सभी तारीफ़ करते हैं कि उनमें जितने गुण समोए हुए संपन्न थे, सब भरपूर, तो हर चाहने वाला वो उनका शिष्य ही बन जाता था और बस उनसे जो कुछ भी ले सके वो ले लेता था।
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
सन 1948 में 24 वर्ष के युवा Raj Kapoor ने अपना film studio R K films स्थापित किया और फिल्म आग का निर्देशन कर अपने समय के सबसे कम उम्र के फिल्म निर्देशक बन गए। इस फिल्म में नरगिस, कामनी कौशल और प्रेमनाथ ने उनके साथ अभिनय किया।
अपनी पहली फिल्म आग के संबंध में Raj Kapoor ने कहा,
हर नौजवान युवक के दिल में एक तड़प सी रहती है और एक वो चाहता है कि किसी न किसी ज़रिए, किसी न किसी तरह वो उसका इजहार करे,
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
जी।
उस चीज़ को कह डाले। तो यही वजह थी। और उस, उस, उस वक्त में माहौल भी कुछ ऐसा था कि पार्टीशन का वक्त था और आग चारों तरफ फैली हुई थी।
जी।
और दरअसल मुझे जो ये इस टाइटल और एक नज़म थी शैलेंद्र जी की, तो वो पीपल्स थिएटर में तब वैसे तो कर्मचारी थे रेलवेज का, वो, वो क्या कहते हैं उसको, सोल्डरिंग करते थे जी।
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
लेकिन लिखते बहुत थे और बहुत बहुत ही और और वो फ़िल्मों को उनको रुचि थी ही नहीं।
अच्छे गीत।
फ़िल्मों में आना या फ़िल्म के बारे में सोचना या फ़िल्म के बारे में वो चाहते नहीं थे। गर्ज यही है कि उन्होंने मुझे अपना वो गाना दिया ही नहीं कि उनका एक गाना था जी कि मोरी बगिया में आग लगाए गए हो गोरा परदेस।
<laughs>
गाना उनसे मांग रहा था कि मुझे आप ये गाना दे दीजिए, मैं अपना तारुफ अब क्या करा था सिवाय इसके कि मैं पृथ्वीराज कपूर का लड़का हूँ, मुझे आप जानते नहीं, ना मेरे काम को आप जानते हैं, लेकिन एक दिन हो सकता है कि शायद आप जानेंगे।
हम्म।
मैंने कहा नहीं जी, फिल्मों के लिए तो हम नहीं लिखते।
नहीं लिखते। <laughs>
ठीक है, मैंने कहा यदि कभी मन चाहा आपका तो इस तरह से है। वो हुआ एक दिन कि उनको ज़रूरत थी तो उन्होंने आके शुरू कर दिया। गर्ज ये है कि वो कहानी कुछ और बनना चाह रही थी, लेकिन तड़प थी चारों तरफ, उसके असर पड़ते थे दिलो दिमाग पर, वतन के लोगों के जज्बातों के, मुल्क में क्या हो रहा था, कैसा आंदोलन था, बंटवारा था, तो वो सारी सारी बातें एक मिल मिला के एक ऐसा उबाल सा ज्वाला पैदा हो गई मन में कि उसे किसी न किसी तरीके से कहना था।
जी। उसकी पीड़ा,
और आप गौर कीजिए तो उस ज़माने की मल्टी स्टारर फिल्म वही थी। <laughs> मल्टी स्टारर उस ज़माने की 1946-47 की बात कर रहा हूँ जी मैं।
सन उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने महबूब खान की फिल्म अंदाज में दिलीप कुमार और नरगिस के साथ काम किया, जो एक अभिनेता के तौर पर उनकी पहली सफल फिल्म थी।
आर के बैनर के अंतर्गत Raj Kapoor ने आवारा, श्री 420, जागते रहो, जिस देश में गंगा बहती है, मेरा नाम जोकर, कल आज और कल, बॉबी, सत्यम शिवम सुंदरम, प्रेम रोग, राम तेरी गंगा मैली जैसी फिल्मों का निर्माण किया।
अपनी फिल्म आवारा के गीत आवारा हूं के बारे में उन्होंने कहा था,
वही वक्त था कि बरसात में शैलेंद्र जी जब आए तो दो ही गीत लिखे उन्होंने, उसके बाद साथ हो गया।
हम्म।
जब आवारा उनको सुनाया गया तो फिर उन्होंने अपना पहला गाना ही वही लिखा कि आवारा हूँ <laughs> या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ।
आखिर तक रहे वो आखिर। आसमान का तारा हूँ। जी।
और उसमें देखिए कितनी खूबसूरत कुछ बंद है कि घर बार नहीं संसार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं, उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं, अनजान नगर सुनसान डगर का प्यारा हूँ।
हम्म। किसी को प्यार नहीं, इन अनजान डगर जी,
अब कौन जानता था तब कि मैत्रिति ये रूस की और हिंदुस्तान की इस कदर बढ़ेगी और यहाँ तक पहुँचेगी कि आज उनकी कलाकार आके वो गाते हैं आवारा हूँ।
कहाँ पहुंचूंगा मैं? <laughs> जी, आज आज यहाँ तक आ जाएगी, कितनी खुशी हो रही है हमें। हाँ।
उन्होंने अभिनेता के रूप में दास्तां, अनहोनी, आह, चोरी चोरी, अनाड़ी, छलिया, दिल ही तो है में काम किया।
उन्होंने।
उन्होंने बूट पॉलिश और अब दिल्ली दूर नहीं जैसी फिल्में भी बनाई, जो काफी सराही गई। सन 1970 में उन्होंने अपनी सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म मेरा नाम जोकर बनाई, जिसे पूरा होने में छह साल लग गए।
इस फिल्म में उनके बेटे अभिनेता ऋषि कपूर ने उनके बचपन का किरदार निभाया था। ये फिल्म रिलीज तो हुई, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर सफल नहीं हो सकी। इस फिल्म की विफलता के कारण Raj Kapoor को आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ा। हालांकि कई वर्षों बाद इस फिल्म को एक क्लासिक फिल्म का दर्जा दिया गया।
सन 1971 में उन्होंने कल आज और कल नाम की फिल्म बनाई, जिसमें उन्होंने अपने बड़े बेटे रणधीर कपूर को फिल्मों में मौका दिया। इस फिल्म में कपूर परिवार की तीन पीढ़ियों ने एक साथ काम किया।
इस फिल्म में Raj Kapoor के पिता का रोल पृथ्वीराज कपूर ने और Raj Kapoor के बेटे का रोल रणधीर कपूर ने किया था। 1973 में उन्होंने अपने पुत्र ऋषि कपूर को और डिम्पल कपाड़िया को लेकर फिल्म बॉबी बनाई, जो काफी सफल रही।
70 और 80 के दशक में उन्होंने महिला प्रधान फिल्मों का निर्माण किया, जिनमें सत्यम शिवम सुंदरम, प्रेम रोग और राम तेरी गंगा मैली प्रमुख हैं।
विभाजन की आग से लेकर प्रदूषण और नैतिक मूल्यों के पतन को दर्शाने वाली फिल्म राम तेरी गंगा मैली तक Raj Kapoor भारत के प्रतिनिधि फिल्मकार रहे। उन्होंने अपनी फिल्मों के माध्यम से समाज के लिए संदेश भी दिए।
हम सबका तस्वीरें जो भी बना रहे हैं, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी समझते हैं कि इस माध्यम के ज़रिए अगर हम मनोरंजन देते हैं तो साथ ही साथ हमारी एक जिम्मेदारी है कि हम उसको उस हद तक ना ले जाएं कि उसका असर बुरा पड़ने लगे दिलो दिमाग पर, लोगों पर, बच्चों पर, घरों पर, इंसानों पर, समाज पर।
सामाजिक सरोकार और मनोरंजन Raj Kapoor के सिनेमा का सार हैं और गीत संगीत उनके सिनेमा की आत्मा। वे फिल्म संगीत और गीतों के पारखी थे। उन्हें अपनी फिल्मों के भव्य सेट, प्रकाश व्यवस्था और संगीत के लिए हमेशा याद किया जाएगा।
उनकी फिल्म जागते रहो को क्रिस्टल ग्लोब अवार्ड से सम्मानित किया गया। 1971 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और 1987 में उन्हें दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया।
आकाशवाणी को दिए गए साक्षात्कार में Raj Kapoor ने अपने चाहने वालों के लिए कहा था
कि हर आदमी, चाहे वो खेतों का किसान हो, चाहे वो मिलों का मजदूर हो, चाहे वो दफ्तर में काम करने वाला हो या मेरी तरह कोई कलाकार हो, देश की उन्नति और बेहतरी के लिए काम करना हम में से हर एक का फर्ज है। जनता ही देश है और कोई देश जनता के बगैर तरक्की नहीं कर सकता। देश की तरक्की ही जनता की तरक्की है।
2 जून 1988 को दिल्ली में उनका निधन हो गया। तो अब हमें यानी मंगतराम
और सुषमा शर्मा को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
नमस्कार।